यूपी का रण जीतने के लिए हर पार्टी अपनी पुरजोर कोशिशों में लगी हुई है। बीजेपी हो या सपा हो, हर कोई यूपी में अपनी धाक जमाना चाहता है। वहीं इस बीच बीएसपी भी सत्ता का ताज अपने सर पर रखने के लिए कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है। और इसी चुनावी सरगर्मियों के बीच बदायूं से बसपा के प्रत्याशी रचित गुप्ता से खास बातचीत की हमारे डिप्टी एडिटर कावेंद्र चौहान ने, आप भी सुनिए।
तो जनता के दिल में क्या है इसको समझना भी जरूरी है, लेकिन साथ ही साथ प्रत्याशियों के दिल में क्या है अपनी जनता के लिए, इसको जानना भी जरूरी है। नमस्कार, मेरा नाम है कावेंद्र चौहान। आज हम लोग मौजूद हैं बदायूं की दातागंज विधानसभा में। आज हम यहाँ जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ जो प्रत्याशी हैं उनके पास क्या कुछ प्लान है, क्या कुछ मसौदा है अपनी जनता के लिए, जिस विधानसभा के सामने वो पेश होने वाले हैं, क्योंकि परीक्षा नजदीक है। 2022 विधानसभा चुनाव उत्तर प्रदेश चुनाव फिलहाल चढ़ रहा है, लेकिन चढ़कर पहुंचेगा तब जब मतपेटियां खुलेगी, नेताओं की किस्मत खुलेगी। ऐसे में हमारे साथ दातागंज विधानसभा से एक बहुत विशेष व्यक्ति मौजूद हैं जो कि बसपा से घोषित प्रत्याशी हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका News World India के खास कार्यक्रम में।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
सबसे पहले तो रचित गुप्ता जी, आपसे एक ही सवाल रहेगा, आप मैदान में हैं पहली बार, मन में कुछ ख्याल रहता होगा कि अपनी जनता के लिए ये काम करना है, ये काम कहीं ना कहीं अधूरा रह रहा है और मैं आऊंगा तो सबसे पहले मेरी जो प्रायोरिटी लिस्ट है, प्राथमिकता है, उसमें ये काम है जिसको मैं सबसे पहले करके दिखाऊंगा। वो एक काम बताइए।
मैं इस दातागंज विधानसभा जो एक बहुत ही पिछड़ी पृष्ठभूमि की विधानसभा है, इसमें मैं जो सबसे पहला कार्य करूंगा वो चिकित्सा के बारे में करूंगा, क्योंकि मेरे दादाजी शिक्षा के जगत में बहुत बड़ा काम करके गए और मैं चिकित्सा पे विशेष ध्यान रखूंगा, क्योंकि मैंने देखा है अमूमन यहाँ पे जो भी एक्सीडेंट होते हैं लोगों को बरेली ले जाया जाता है और वहाँ ले जाके यहाँ एम्बुलेंस लगी हैं अलग-अलग अस्पतालों की, और जब वो लोग बरेली पहुँच जाते हैं तो उनकी गाड़ी कमाई को दूर लिया जाता है। तो मैं सबसे पहले अपनी विधानसभा में एक निःशुल्क चिकित्सा व्यवस्था जरूर करूंगा।
आप चिकित्सा व्यवस्था मतलब स्वास्थ्य व्यवस्था की बात कर रहे हैं। जब हम पैमाने आंकते हैं, किसी भी नेता का जब रिपोर्ट कार्ड तैयार करते हैं तो उसमें शिक्षा, स्वास्थ्य सबसे बड़े पैमाने होते हैं जिन पर आंका जाता है। इसके साथ एक और सवाल है कि 2007-2012 आप ही यहाँ थे, मतलब बसपा यहाँ थी, बसपा के बाद फिर अब बीजेपी को मौका मिलता है 2017 में। लेकिन फिलहाल जब हम माहौल को टटोलने की कोशिश करते हैं तो लोग कहते हैं कि सपा वाले तो पूरा माहौल टाइट किए हैं, माहौल बनाकर रखते हैं, लेकिन मायावती जी माहौल नहीं बना रही हैं। लेकिन दूसरी दफा दबी जुबान से लोग ये कहते हैं कि मायावती जी की कुछ और रणनीति है, आपका साइलेंट वोटर है, वो चुपचाप आपको वोट डाल के आएगा। ये कौन सी रणनीति है?
देखिए, बहन जी की पार्टी में सबसे पहली बात है अनुशासन। हमारी पार्टी में अनुशासनहीनता नहीं है, सारा वर्कर अनुशासित है और वो अनुशासित अनुशासित रह के ही काम कर रहा है। कोई भी ऐसा कार्य नहीं कर रहा है जिससे हमारी पार्टी की एक छवि जो अनुशासन वाली है उसको दाग लगे। और हमारा इतना साइलेंट वोटर है कि सुबह ही विरोधी डरे हुए हैं कि पचास हजार वोट तो सुबह ही पड़ जाएगा हमारा, उसके बाद तो ये गिनती करनी है और प्रमाण पत्र जल्दी बारह बजे तक हाथ में ले लेंगे हम लोग।
ठीक है, एक तरफ समाजवादी पार्टी है, एक तरफ कांग्रेस है जो विपक्ष की भूमिका में है, एक तरफ आप हैं। ऐसे में आप किसको कॉम्पिटिटर मान रहे हैं अदर देन बीजेपी?
समाजवादी से ही लड़ाई होगी और टिकट पर निर्णय, टिकट बताएगा कि लड़ाई किससे है। अभी तो मुकाबला त्रिकोणीय है।
बीजेपी का क्या माहौल समझ रहे हैं आप?
बीजेपी तो अपने हाशिए पे आ चुकी है, आप लोग देखिए, उन्होंने कुछ सिर्फ घोषणा करते रहे और एक पोस्टर लगा दिया। कई गांव में मैंने पोस्टर देखा है कि एचपीसीएल की रिफाइनरी और पीएसी बटालियन, पटल पे क्या चीज़ है, जमीन पे क्या चीज़ है, जमीन पे कोई चीज़ नहीं रखी रखी है अभी तक उन्होंने। दिख क्या रहा है, एक अग्निशमन केंद्र बन रहा था यहाँ से आठ किलोमीटर दूर, पाँच किलोमीटर दूर, और वो अग्निशमन केंद्र आप देखिए रुक गया है, उसमें भी कार्य खत्म हो, रोक दिया गया है। कारण पूछिए, कारण जानने की कोशिश करिए, आप पत्रकार बंधु हैं, जाके पूछिए कि ये चीज़ें क्यों रोक दी गई। इनको देखा जाए कि कोई भी कार्य चालू तो कर दिया गया लेकिन वो पूर्ण क्यों नहीं हो रहा है, इसकी जानकारी करिए आप लोग।
रचित गुप्ता जी, आपके साथ जुड़ा है कि आप व्यवसायी हैं, मतलब व्यापारी हैं आप। ये समझाइए कि जब हम व्यापारियों से मिलते हैं तो उनके संगठनों से मिलते हैं, व्यापार मंडल के लोगों से मिलते हैं, शिकायत बड़ी करते हैं कि हमारे साथ इस सरकार ने कुछ नहीं किया, उस सरकार ने कुछ नहीं किया, उस सरकार ने कुछ नहीं किया। तो मैं उनसे कहता हूं कि आप सरकार में क्यों नहीं आते, आप चुनाव क्यों नहीं लड़ते? तो कहते हैं नहीं नहीं, हम तो व्यापारी हैं, व्यापार तक सीमित रहने दीजिए। आप व्यापारी होकर चुनाव मैदान में हैं, आप विधायक बनते हैं, व्यापारियों के लिए क्या कुछ है आपके पास?
मैं विधायक बनता हूं तो मैं जरूर, अगर सरकार में हम लोग आते हैं तो मैं कई चीज़ें ऐसी हैं कि मैं बहन जी को उनके बारे में अवगत कराऊंगा कि बहन जी व्यापारी इन इन चीज़ों से परेशान हैं और जो भी हमारी पार्टी से हो सकता होगा व्यापारियों के हित में सारे काम करेंगे। और बहुत से काम ऐसे हैं जैसे एक स्क्रैप नीति अगर लाई जाए तो उस स्क्रैप नीति के आने से बहुत से व्यापारियों को, बहुत से मोटर मालिकों को बहुत बड़ी एक सहूलियत मिलेगी। और हंड्रेड परसेंट कई नीतियां हैं जो बहन जी को मैं बताने की कोशिश करूंगा अगर बहन जी तक पहुंचा तो।
ये चीज ठीक है रचित जी कि आप यहाँ पर अपने लोगों से मिल रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, अपना माहौल यहाँ पर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ऐसे में एक और सवाल है कि योगी जी की ताबड़तोड़ रैलियां चल रही हैं, दूसरी तरफ अखिलेश यादव ताबड़तोड़ रैलियां कर रहे हैं, भाषणबाजी कर रहे हैं, नए मुद्दे पैदा कर रहे हैं, लोगों का ध्यान असली मुद्दों से कहीं ना कहीं भटक जाता है चुनावों के वक्त, ऐन वक्त पहले कई दफा हमने देखा है, महंगाई हुई, बेरोजगारी की बात हुई, शिक्षा की बात हुई, स्वास्थ्य की बात हुई। ऐसे में जो आजकल मुद्दे चल रहे हैं, कहीं जिन्ना चल रहा है तो कहीं और कुछ और मुद्दा चल रहा है, इस तरीके के मुद्दों से अगर ध्यान भटकता है और जनता भटकती है, फिर क्या होगा?
मौजूदा स्थिति में माननीय सतीश मिश्रा जी रैलियां कर रहे हैं और बहन जी तो वो काम करेंगी। कहावत सुनी हो, होगी आपने, सौ सुनार की एक लोहार की। बहन जी जब आएंगी तो वही काम कर देंगी।
ठीक है, दातागंज विधानसभा से रचित गुप्ता, प्रदेश में मायावती जी, ये कॉर्पोरेट का सवाल है, जब कॉर्पोरेट में इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं तो पूछा जाता है आपको क्यों चुने, तो रचित जी की तो मैं समझ गया, मायावती जी को क्यों चुने प्रदेश के लिए?
इसका भी जवाब मैं आपको दूंगा। 2007 में बहन जी की सरकार बनी थी, लाल फीताशाही अपनी जगह पे चल रही थी, अधिकारी 9 बजे कुर्सी पे बैठ जाता था। बहन जी जब बदायूं आई थी तो जैसे गाल पे से बाल साफ कर दिया जाता है, सड़क पे से मट्टी साफ कर दी गई थी। बहन जी को शासन चलाना आता है, प्रशासन चलाना आता है। लोग याद करें बहन जी का समय, उस समय में कोई भी अपना नहीं होता था, लूट नहीं होती थी, डकैती नहीं होती थी, कोई भी किसी पे गलत मुकदमे नहीं लिखे जाते थे, थानों में सही मुकदमा लिखाया लिखे जाते थे। कोई भी क्राइम का ग्राफ आप उसको देखिए, ऑनलाइन सब चीज़ दिखेगी, क्राइम का ग्राफ बिल्कुल अपनी जगह पे था, कोई अपहरण नहीं होता था, कोई भी चोरी नहीं होती थी, किसी को भी अनर्गल थाने में बंद नहीं किया जाता था। आज किसी को भी थाने में उठा के बंद कर दिया जाता है, उस पर नेता लोग प्रेशर बनाते हैं कि तुम हमारे पास आओ तो ये मुकदमा हटेगा। आप जानकारी करें इन सब बातों के बारे में।
ये अनुशासन की बात ठीक है, क्योंकि सपा पर तो लगातार आरोप लगते रहे कि उनकी सरकार में गुंडागर्दी चरम सीमा पर रही और बीजेपी पर तरह तरह के आरोप लगते रहते हैं। लेकिन सवाल यह है कि 2017 के बाद से जब ग्राफ की तरफ नजर डालते हैं, काफी विधायकों को पार्टी से निकाल दिया गया, निकलते निकलते दर्जन भर विधायक बचे हैं। ऐसे में लोग कह रहे हैं कि ग्राफ गिर रहा है आपकी पार्टी का, बीएसपी का ग्राफ लगातार गिरता जा रहा है, इसको लेकर क्या कहना
बीएसपी का ग्राफ नहीं गिरा है, उन विधायकों का ग्राफ ग्राफ गिरा है। आप देखिए जितना वोट बहन जी को 2007 में मिला था उससे बढ़कर 2012 में मिला, और जितना वोट आप उस ग्राफ को देखिए कि समाजवादी का जो वोट था वो सारा बीजेपी में चला गया। बहन जी को पिछले चुनाव में भी 4 लाख वोट, 2017 में जो चुनाव हुआ था उसमें भी अपने पिछले वोट से 4 लाख वोट टोटल पूरे प्रदेश में ज्यादा मिला है। बीएसपी का ग्राफ नहीं गिर रहा है, जो समाजवादी का ग्राफ गिर रहा है वो बीएस बीजेपी के साथ चला गया, इसीलिए उनकी सरकार बन गई।
है? एक और, हालांकि आप इसको मजाकिया ठहरा देंगे, लेकिन है कि समाजवादी पार्टी वाले कह रहे हैं कि बसपा वाले तो बीजेपी की बी टीम हो चुके हैं, तो ये ए टीम बी टीम क्या है ये?
आपको ऐसा लगता है क्या?
नहीं, मैं तो आपसे जानने की कोशिश कर रहा हूँ। हाँ,
समाजवादी वाले ये कह रहे हैं, उन्होंने वो एक बात ये भी कहते हैं हम 403 विधायक जीतेंगे पूरे, और जब तुम 403 लड़ ही नहीं रहे हो जीतोगे क्या? तुमने 40 पार्टियों से गठबंधन कर रखा है कि 403 विधायक कैसे जीत जाएंगे? 350 सीटें लड़ोगे और साठ चार। इनका जो रिपोर्ट कार्ड है वो शायद इनको शिक्षा ये दी गई है कि 100 में से इन्हें 110 नंबर मिलते हैं। ऐसा कुछ नहीं है, कोई बी टीम नहीं है। हमारी बीएसपी अलग अपने दम पे चुनाव लड़ेगी। बीएसपी ने जब बिना गठबंधन के जब भी चुनाव लड़ा है, बीएसपी एब्सोल्यूट मेजोरिटी में आई है और इस बार भी बीएसपी एब्सोल्यूट मेजोरिटी में आने जा रही है।
2019 में सपा के साथ जाना भूल थी।
ये बहन जी का निर्णय था और इस निर्णय में मैं भूल या सही कुछ नहीं कह सकता हूँ। वो हमारी नेता हैं, जो उनका निर्णय था वो हम लोगों ने माना और ग्राउंड लेवल पर उस पर काम किया।
ठीक है, क्योंकि रचित गुप्ता जी आखिरी मेरा सवाल रहेगा, आप पांच काम गिनवाइएगा, आप विधायक बनेंगे तो पांच वर्गों के लिए ये पांच काम करेंगे। मूलतः जिन वर्गों की मैं बात कर रहा हूं वो महिला हुआ, युवा हुए और बाकी दलित वर्ग हुआ, अलग-अलग जो शोषित वर्ग हैं जिनको अलग से हम लोग पॉइंट आउट करते रहते हैं, उनके लिए आप क्या क-, काम करेंगे? पांच पॉइंट समझाइएगा।
मैं पांच पॉइंट आपको सबकी समरी दे देता हूँ। आज की तारीख में हर आदमी को सबसे पहले युवा को रोजगार की ज़रूरत है। मैं इस विधानसभा में मैं ये नहीं कहता कि मैं लगवाऊंगा, मैं लगाऊंगा। मैं एक ऐसा उद्योग लगाऊंगा कि मेरी विधानसभा का पाँच हजार युवा उस उद्योग में काम करेगा।
थोड़ा सा ब्रीफ करिएगा क्योंकि दर्शक देखेंगे तो समझेंगे, ब्रीफ करिएगा इसको।
मैं आपकी बात को कैसे ब्रीफ करूं ये आप बताएं, पूरा उद्योग ब्रीफ कर दूं।
जैसे कि आपने कहा कि मैं उद्योग लगाऊंगा तो एक विजन होगा आपके मन में कि कैसा उद्योग लगाएंगे जहां पर लोग जा सकेंगे, तो उनको भी समझ में आएगा।
मेरा जो विजन है, मैंने अपने फादर से भी डिस्कस किया और अपने बड़े लोगों से भी जो मेरे संज्ञान में है, जो मेरी टीम में है, मैंने डिस्कस किया। मैं हंड्रेड परसेंट इस विधानसभा में एक चीनी मिल लगाऊंगा और मुझे लगवाऊंगा नहीं लगाऊंगा, उस चीनी मिल को लगाऊंगा और उस ताल ठोक के कह रहा हूं, एक चीनी मिल लगाऊंगा और वो चीनी मिल में नब्बे प्रतिशत जो वर्कर हैं वो मेरी विधानसभा के होंगे।
ताल ठोक के कह रहे हैं खुद ही।
सिर्फ स्किल्ड वर्कर जो मुझे बाहर से हायर करने पड़ेंगे वही बाहर से हायर होंगे, बाकी सारे वर्कर मेरी विधानसभा के युवा लड़के होंगे। महिलाओं के लिए मैं उनकी पूर्ण सुरक्षा की गारंटी देता हूं कि मेरी इस विधानसभा की महिलाएं अपने आप को मेरी, मेरे राज्य में मैं जब विधायक बनूंगा पूर्ण सुरक्षित महसूस करेंगी। कोई भी उनको किसी प्रकार से महिलाओं को दबाया नहीं जाएगा। जैसे कि मेरे दादाजी कहते थे कि एक लड़की पढ़ी तो पूरा परिवार पढ़ा, मैं उस, उनकी उस कथनी पे ही क, काम करूंगा।
ठीक है, बहुत कम होता है ऐसा जब हम प्रत्याशियों से मिलते हैं, बहुत सी विधानसभाएं कवर कर चुके हैं, बहुत से प्रत्याशियों से मिले हैं, लेकिन ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है कि किसी प्रत्याशी के पास कुछ विजन होता है। प्रत्याशी, अ, हम अमूमन देखते हैं कि प्रत्याशी जो राज्य सरकार की जो योजनाएं होती हैं उनको आगे बढ़ाने की बात करते हैं, गुंडागर्दी पर बात करते हैं, सुरक्षा देने पर बात करते हैं, स्वास्थ्य पर बात करते हैं, शिक्षा पर बात करते हैं, लेकिन जो ही कहते हैं कि ब्लूप्रिंट दिखाइए, क्या मसौदा है आपके पास, तो मसौदा नहीं होता। आपकी एक अच्छी चीज लगी कि आपके पास विजन है। आपने जिस तरीके से कहा कि रोजगार कैसे देंगे, तो जैसे कि और जो प्रत्याशी कहते हैं कि हम आए तो फलाना रोजगार देंगे, इतना रोजगार देंगे, आपका विजन बढ़िया है, इसको लेकर आपको शुभकामनाएं आगामी चुनाव के लिए।
Thank you very much, thank you.
तो रचित जी से हमने बातचीत की और दातागंज विधानसभा सीट पर क्या कुछ चल रहा है, कैसा माहौल है, बसपा के घोषित प्रत्याशी हैं, हमने ये दिखाने की कोशिश की कि बसपा के घोषित प्रत्याशी रचित गुप्ता जी के पास आपके लिए क्या कुछ है। तो आप समझिएगा, बाकी मतपेटियां तो खुद ही निर्णय ले लेंगी। फिलहाल के लिए शुक्रिया।
यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज अमरोहा दौरे पर रहेंगे, जहां वो जन विश्वास यात्रा लेकर जनता के बीच जाएंगे। वहीं सीएम की इस जन विश्वास यात्रा को लेकर अमरोहा के हसनपुर में तैयारियां जोरों पर चल रही हैं। इस दौरान सीएम योगी करीब 45 करोड़ परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास भी करेंगे।
विश्वास यात्रा जो आ रही है जनपद में अपने, इसी के निमित्त माननीय मुख्यमंत्री जी यहाँ जनसभा को संबोधित करेंगे। तो इसी के संबंध में यहाँ ये तैयारियां चल रही हैं। हालांकि पूरे दिन जन विश्वास यात्रा हमारे पूरे जनपद में रहेगी। ऐसे ही वहाँ पर जाट से चल के गजरौला होती हुई यहाँ आएगी और यहाँ के बाद में अतरासी मार्ग से हसनपुर पूरा क्रॉस करते हुए।
जैसे जैसे विधानसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे चुनावी दौरों का दौर भी तेजी से बढ़ रहा है और इसी कड़ी में सीएम योगी बुधवार को फर्रुखाबाद पहुंचेंगे, जहां वो एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। इस दौरान वो एक सौ छियानवे करोड़ की परियोजनाओं को लोकार्पण और शिलान्यास भी करेंगे। वहीं सीएम के आगमन को लेकर जिला प्रशासन की ओर से पूरी तैयारियां कर ली गई हैं। तीस दिसंबर को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पीलीभीत का दौरा करेंगे। वहीं सीएम के इस दौरे को लेकर पुलिस ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम कर लिए हैं। वहीं इस दौरे को लेकर यातायात पुलिस ने भी रूट डायवर्जन कर लिया है, जिसके तहत नयूरिया, खटीमा और टनकपुर की ओर से आने वाले छोटे वाहनों को पिपरिया अगरू वाले मार्ग से माधो टांडा बाईपास होते हुए पूरनपुर, बिसलपुर और बरेली जाने की अनुमति मिलेगी।
उत्तर प्रदेश में आगामी 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी किसी भी तरीके की कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है। वहीं जिसको लेकर जिले जन, यूपी के तमाम जनपदों में जन विश्वास यात्रा का आयोजन किया गया है। वहीं इस पीलीभीत जनपद की बात की जाए तो 30 दिसंबर को जन विश्वास यात्रा पीलीभीत जनपद पहुंचेगी, जिसको लेकर सीएम योगी आदित्यनाथ का 30 दिसंबर को संभावित दौरा हो सकता है, जिसको लेकर जिला प्रशासन ने तमाम तैयारियां यहां पर शुरू कर दी हैं और तैयारियां कर ली हैं। आप तस्वीरों में साफ तौर से देख सकते हैं, शहर का ये ड्रमंड राजकीय इंटर कॉलेज है जहां पर इस समय हम मौजूद हैं। जहां पर आपको बता दें कि सीएम योगी आदित्यनाथ तीन बजे जनता को संबोधित करने पहुंच सकते हैं। और वहाँ पर यहाँ पर जो है पूरा पंडाल यहाँ पर तैयार किया हुआ है। वहीं दो अन्य पंडाल यहाँ पर तैयार किए गए हैं, जहाँ पर ज़िले के तमाम विधायक और तमाम नेता यहाँ पर, तमाम भाजपा के कार्यकर्ता यहाँ पर मौजूद रहेंगे पंडाल पर, मंच पर। और यहाँ पर बैठने के लिए भी व्यवस्था, हज़ारों लोगों के बैठने की व्यवस्था भी यहाँ पर की गई है। वहीं आपको बता दें, यहाँ से कुछ ही दूरी पर हेलीपैड की भी व्यवस्था की हुई है, जहाँ पर सीएम योगी आदित्यनाथ का उड़न खटोला उतरेगा और सीएम योगी आदित्यनाथ इस मंच से जनता को संबोधित करेंगे। वहीं ज़िले की अगर बात की जाए, रूट डाइवर्जन की बात की जाए, तो ज़िले के तमाम यहाँ पर जो है रूट डाइवर्जन भी यहाँ पर किया गया है, जिससे लोगों को किसी भी तरीके की कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़े। वहीं वहीं सीएम योगी आदित्यनाथ की बात की जाए तो यहाँ पर दो बड़ी योजनाओं का यहाँ पर शिलान्यास करेंगे, जिसमें खमीर की फैक्ट्री और मेडिकल कॉलेज का यहाँ पर शिलान्यास किया जाएगा। पीलीभीत से News World India के लिए प्रांजल गुप्ता।
यूपी के मुखिया योगी आदित्यनाथ यूपी का रण जीतने के लिए ताबड़तोड़ दौरे कर रहे हैं और इसी के चलते वो बुधवार को गोरखपुर पहुंचेंगे, जहां शाम चार बजे वो नगर निगम के नए पांच मंजिला सदन भवन का लोकार्पण करने के साथ ही करीब 520 करोड़ रुपए के विकास कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास भी करेंगे। आपको बता दें कि 360 करोड़ से ज्यादा रुपए की लागत वाली एक सौ चौवन परियोजनाओं का शिलान्यास और 160 करोड़ रुपए वाली 109 परियोजनाओं का लोकार्पण करने वाले हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। वहीं नगर निगम के इस नए सदन भवन परिसर में ब्रह्मलीन महंत अवैद्यनाथ की प्रतिमा भी स्थापित की गई है, जिसका मुख्यमंत्री योगी अनावरण करेंगे।
जैसा कि आपके संज्ञान में है, कल दिनांक 29 दिसंबर को माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा नगर निगम गोरखपुर के नवनिर्मित भवन का लोकार्पण किया जा रहा है और उसके साथ ही महंत अवैधनाथ जी की प्रतिमा का अनावरण भी किया जाएगा। और इसके साथ आईटीएमएस का जो कंट्रोल रूम है, प्लस जो प्रथम चरण में जो काम दिए गए थे वो काम कंप्लीट हो गए हैं और नौ चौराहे पूरी तरह से रेडी हैं। इससे जहां एक तरफ पूरे यातायात पे एक कंट्रोल होगा और जो जगह जगह जाम लगते तो उससे काफ़ी हद तक निजात मिल जाएगी।
कन्नौज के छिपटी मोहल्ला स्थित पीयूष जैन के पैतृक घर से डीजीजीआई के टीम वापस हुई। वहीं ये टीम आठ गत्तों और झोलों में इकट्ठा किए गए कंपाउंड के सैंपल को लेकर रवाना हुई। आपको बता दें कि ये सैंपल जांच के लिए लैब भेजे जाएंगे। वहीं डीजीजीआई ने बताया कि यहां मिला सोना कानपुर से अलग है, जिसे डीआरआई टीम को सौंप दिया गया है। उन्होंने बताया कि बरामद 19 करोड़ कैश एसबीआई में जमा कर दिया गया है और मामले में आगे की कार्रवाई लगातार की जा रही है।
आज अपना पंचनामा कंक्लूड कर लिया है यहाँ पर। जो भी रिकवरी थी वो हमने कर ली है और गोल्ड हमने डीआरआई को दे दिया है। बाकी की जो भी रिकवरी है उसको हमने हैंडओवर कर दिया।
आगे का प्रोसीजर क्या होगा?
आगे का प्रोसीजर अब इन्वेस्टिगेशन गोइंग ऑन है, जो आगे
कितना टोटल रिकवर किया आप लोगों ने गोल्ड प्लस कैश?
जो गोल्ड कानपुर में मिला था वो कानपुर का अलग से है, यहाँ को हमको उन्नीस करोड़ गोल्ड मिला, उन्नीस करोड़ कैश
मिला है।
मैंने देखा कि इनके यहाँ रेट पड़ी।
अच्छा।
कई जगह कैश निकला, कई जगह मतलब
कहाँ का कहाँ का तोड़फोड़ की गई थी?
ऊपर या नीचे?
दो जगह, अंडर अंडरग्राउंड और एक और अंडरग्राउंड, दो जगह रेट दी।
लगभग कितना केस निकला? क्या?
अच्छा, कुछ चांदी वादी सिल्वर बरामद
नहीं नहीं, सिल्वर गो, गोल्ड तेईस किलो था, वो तो दिखाई रहे हैं।
अंडरग्राउंड में क्या क्या मिला था?
हम्म, हम्म।
और बाकी जो है जो भी है
कुछ कुछ आप कुछ
उत्तर प्रदेश के जनपद शामली में भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय अध्यक्ष सवित मलिक को शामली पुलिस ने घर पर नजरबंद कर दिया है। आपको बता दें कि सवित मलिक के आवास पर रात से ही पुलिस पहरा लगाए हुए है। वहीं इस मामले को लेकर किसान यूनियन के राष्ट्रीय अध्यक्ष सवित मलिक ने बताया कि किसानों का एक प्रतिनिधि मंडल गन्ना मंत्री सुरेश राणा से मिलने जाना चाहता था, जिसके लिए उन्होंने समय भी मांगा था, लेकिन गन्ना मंत्री सुरेश राणा ने उनसे मिलने की बजाय उनके घर पर पुलिस का पहरा लगवा दिया और उन्हें घर में ही नजरबंद करवा दिया है। बस्ती जिले के महादेवा विधानसभा के केवचा महाविद्यालय में आयोजित किसान सम्मेलन में किसानों को सम्मानित किया गया। इस कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि कृषि मंत्री सूर्य प्रकाश शाही ने शिरकत की। वहीं इस दौरान कार्यक्रम में मौजूद कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने कहा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दिन रात जनता की सेवा में लगे हुए हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दिल में गरीबों के लिए दर्द है। उन्होंने कहा कि योगी राज में किसान कभी दुखी नहीं हो सकता।
आज एमएसपी के ऊपर डेढ़ गुना से डेढ़ गुना कीमतें करके एमएसपी की मूल्य बढ़ा करके और उसकी खरीदारी बड़े पैमाने पर की गई है। उत्तर प्रदेश में तो पूर्ववर्ती सरकार के लगभग ढाई गुना से ज़्यादा हम लोगों ने समय पर खाद और बिजली पानी पहुंचाए हैं किसान भाइयों को। हमने गांव के भीतर सड़कों से जोड़ने का काम किया है। तो यह इसलिए किसानों का, ये किसानों के ताकत पर हुआ है और भारतीय जनता पार्टी उसका सम्मान करती है। पीएम किसान सम्मान निधि के माध्यम से हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी ने हर किसान जिनके नाम से जमीन है।
सिद्धार्थनगर में हर साल की तरह इस साल भी जिले का स्थापना दिवस मनाया गया। आपको बता दें कि यहाँ जिले के 33 साल पूरे होने पर जिला मुख्यालय के साड़ी चौराहे पर सांसद जगदम्बिका पाल और मुख्य विकास अधिकारी पुलकित गर्ग ने सिद्धार्थ की मूर्ति का पूजन किया और जिले की परंपरा को बरकरार रखा। इस मौके पर सांसद ने बौद्ध भिक्षुओं को खाने पीने के सामानों के साथ साथ कंबल भी बांटे।
आज सिद्धार्थनगर का स्थापना दिवस है। गौतम बुद्ध सिद्धार्थ के रूप में बाल्यकाल में 29 वर्षों तक इसी स्थान पे रहे। तो आज पूरी दुनिया में गौतम बुद्ध ने जो बौद्ध धर्म का एक संदेश दिया कि आज दुनिया के जापान हो, थाईलैंड हो, सिंगापुर हो, मलेशिया हो, इंडोनेशिया हो, चाइना हो, श्रीलंका हो, आज सब जगह उस बौद्ध धर्म को लोगों ने अंगीकार किया है।
लखीमपुर खीरी जिले के इंडो नेपाल सीमा से सटे गाँव में थारू समुदाय के लोग निवास करते हैं। वहीं बीजेपी नेता रवि गुप्ता की तमाम कोशिशों के बाद पलिया विधानसभा क्षेत्र में बाबा का मंदिर बन रहा है, जिसको लेकर बीजेपी नेता रवि गुप्ता के विशेष आमंत्रण पर साध्वी प्राची वहां पहुँची और मंदिर में पूजा अर्चना की। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं लखीमपुर की, जहां पर पूजा करने के लिए साध्वी प्राची पहुँची और साथ ही आपको बता दें कि उनके साथ तमाम लोग भी मौजूद रहे। पलिया विधानसभा क्षेत्र में दरअसल मंदिर बना है, जिसकी पूजा अर्चना करने के लिए साध्वी प्राची वहां पर पहुँची। विशेष आमंत्रण पर साध्वी प्राची वहां पहुँची और मंदिर में पूजा अर्चना की। हाथरस के ग्लास रोड स्थित ग्राम प्रताप के पास झाड़ियों में चार दिन की मासूम बच्ची पड़ी मिली। वहीं बच्ची के रोने की आवाज पर इकट्ठा हुए राहगीरों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। वहीं मौके पर पहुँची पुलिस ने बच्ची को अस्पताल में भर्ती कराया, जहां पर उसका इलाज किया जा रहा है।
तो हाथरस का ये पूरा मामला है जहां पर झाड़ियों में ये चार दिन की मासूम बच्चे की तस्वीरें आप देख सकते हैं वो मिली है और पुलिस ने अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है जहां उसका इलाज चल रहा है। हालांकि बच्ची किसकी है, किसने उसको झाड़ियों में फेंका, कौन इसके माता-पिता हैं, अभी ये जानकारी नहीं मिली है, लेकिन लगातार पुलिस इस पूरी जानकारी को जुटाने में लगी हुई है। लेकिन तस्वीरें आप देख सकते हैं कितनी मासूम ये चार साल की बच्ची है जिसने चार दिन पहले ही जन्म लिया, लेकिन इसके घर वालों ने झाड़ियों में इसको।